पिशले कुछ दिनों में जो इमारत गिरने की घटना हुई उसे धान में रखते वे बीएमसी के कारेकरता उन्हें सतरता बरतनी शुरू कर दी बीएमसी ने इस बार एक और दुर्गटना ना हो इसलिए उन्होंने चार मजली की मलाड अर्शिवात इमारत को जबरन गिराया आपको बता दे कि बीएमसी ने दोफ मैने पहले बिल्डिंग का जायजा लिया और कहा कि वह बिल्डिंग खाली कर दे लेकिन नोटिस देने के बाद भी बिल्डिंग के रईवासी और बिल्डर ने इसे गंबिता से नहीं लिया दो मैने का अल्टिमेट देने के बावजुद भी कोई कदम नहीं उठाया गया BMC के करमचारी लगातार साथ दिनों से नोटिस भेच कर एवन स्वैम जाक और लोगों को बिल्डिंग खाली करने के लिए सूचीत कर रहे थे कुछ हद तक काफी सारे लोगों ने अपने घरों का सारा सामान लेकर इमारत खाली कर दी गुरवार को BMC के पी नॉर्थ वार्ड की एक इमारत को तोड़ने का आदिर जारी किया ये इमारत 40 साल से पूरानी थी और इमारत को गिरने की संभावना को मदे नज़र रखते विए शुकरवार को BMC पी नॉर्थ वार्ड के अधिकारियों ने इमारत गिराने करने नहीं लिया बिल्डिंग तूटने के समय हमने बिल्डिंग के रईवासों के बारे में पूछा लेकिन सुत्रों के अनुस सरवाब BMC करवचारियों के लवा कोई भी नहीं था BMC के वरिष्ट अधिकारी शेलिश गौड ने ये जानकारी दी कि काफी चेताउन या नोटिस देने के बाद भी बिल्डिंग के लोगों ने कोई निनए नहीं नहीं लिया इस वजह से हमें इस इमारत को जबरन गिराना पड़ा जिस वजह से हाथसा होने से टाला जा सका इमारत की बायां और अस्पताल है और इमारत की दाएं और दूसरी इमारत है इन सभी शेदर को मदे नज़र रखते वे इमारत को गिराए गया और गिरेवी इमारत में रहने वाले रहिवासियों को BMC के तरफ से एक सर्टिफिक्ट दिया जाएगा ऐसा BMC का कहना है एक सर्ट पूरवक बिल्डिंग जो अभी फिलाल गिराये जा रही है कि यहाँ पर घटना होनी की संभावना थी यह बिल्डिंग गिरने की नौबत तक आ गई थी इसलिए BMC ने यहाँ पर एहलान किया और आदेश दिया है यहां पर यह building गिरनी चाहिए क्योंकि इस से बिल्डिंग में होने से हाथसा टल सकता है और सदिसात जो इसके आजू बाजू रहने हाली सारी building है अगर आप गौर करेंगे तो मेरे left साड़ियाण की दाई साइट पर यहां पर एक बड़ी सी बिल्डिंग है अगर यह बिल्डिंग इस तरफ गिरती है तो यहां पर भी हाथसा हो सकता है और अगर मेरी बिल्डिंग की दूसरी और अगर बात करें तो और एक बिल्डिंग है और बगल में ही उसके एक अस्पताल है तो काफी बड़ा हाथसा हो सकता है यहाथसा टालने के लिए यहाथसा टालने के लिए बीएमसी ने निर्णे लिया है और इस बिल्डिंग को जो की री डेवलोप्मेंट में भी नहीं जा सकती इस बिल्डिंग को गिराने का आदेश दिया है बीएमसी ने और साथ इस बिल्डिंग के सभी घरवालों को एक नई सुवीधा कराई है ऐसा कहना है हमारे BMC कमिशनर का कामेरमेन इंतियास के थाथ मैं प्रणाफ शाहत हैल का 24 News मॉंबाई